हेई welcome back to our channel दोस्तो आज की इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि इस mobile को कैसे हम hard reset कर सकते हैं इस mobile को hard reset यानि कि पूरी तरीके से format करने का process बहुत easy है लेकिन दोस्तो mobile को reset करने से पहले मैं आपको बाता दू कि इस phone में जितने सारे photos, videos, gmail account, important data बगरा मोजूत है mobile को reset करने से पहले उन सारे data का backup ले लीजिए क्योंकि reset पर click करने के बाद आपका सारे data delete हो जाएगा तो इस mobile को hard reset मानने के लिए सबसे पहले आपको mobile के setting में जाना होगा setting को खोलने के बाद यहां पर आपको उपर में search setting का एक box देखने के लिए मिलेगा तो search पर में click करें फिट टाइप किजिए factory F-A-C-T-O-R-O-I उसके बाद आपके सामने factory reset लिखा एक option आएगा इसके उपर हम click करेंगे factory reset के अंदर आपको कुछ इस तरह का interface देखने के लिए मिलेगा आपके phone में जितने सारे account, contact, photos, videos, apps, etc. सब कुछ delete हो जाएगा तो इस teach को अब ध्यान रखिए उसके बाद नीचे में erase all data या फिर reset phone का option आएगा उसके उपर हम click करेंगे next आपके mobile का lock screen का password एंडर करना होगा उसके बाद अगर आपके phone में MI account login है तो उसका भी password डालना पड़ेगा तो मैं यह पर मेरा MI account का password डाल देता हूँ उसके बाद next करेंगे next आपसे confirm किया जाएगा क्या आप अपने phone से सारे data को खोने के लिए तैयर हो यदि आपका उत्तर है है तो next step का option दबाईए फिर आपसे दूबड़ा पूछे जाएगा क्या आपने सभी data को backup लिया है यदि आपका उत्तर हाँ है तो OK पर click करें फिर आपका device restart होना शुरू हो जाएगा जब तक आपका device पूरी तरीके से restart ना हो जाए तब तक आप इस phone को चालू या बंद करने की कोजिस ना करे और होसा के तो charger को mobile के शाथ connect करके रखिए तो दूस्तो इस तरीके से आप अपना phone का hard reset कर सकते हो उम्मीद करते हो कि ये वीडियो आपके लिए वहवोती helpful दा तो हमारे वीडियो देखने के लिए आपको वोड़ बासु क्रिया